आज मैं आपके लिए लेक हैं चिकन प्लाव की रेसिपी तो चलें रेसिपी स्टार्ट करने से पहरे देख लेते हैं कि इसमें यूज होने वाले मसाले कौन-कौन से हैं अजिए प्लाव चावल डालें और दोखे बिगोली हैं मेरे पास 1 kg चिकन है जिसमें ज्यादा तर मैंने घटी वाले गोश्ट लिया है अच्छा बनते हैं मेरे पास 6-7 हरी मिर्ची हैं एक बड़े साइस का मैंने प्यास काट लिया दो अदर टुमाटर काट लिया और दो चम अध्रक और एक चमच लसन नहीं और दो चमच और दुमाटर को यह दो अधर ब्रश्ण का पेस्ट और आप इसमें मैं यूज करूंगी बियानी मसाला आप इसमें घर के अधर मसाले भी यूज कर सकते हैं तो चलें रश्याफिकी की तरफ चलते हैं सबसे पहले मैंने आप प्यास को ब्रॉण कर लेंगे प्यास को ब्रॉण कर लेंगे इससे पहले मेरे चैनल पे आपको यहनी प्लॉव की रेसिपी मिलेगी और अब आपके साथ चिकन प्लॉव जटपट बनने वाला प्लॉव जो शेद करूंगे जटपट बना लेते हैं प्यास को ब्रॉण होने देंगे यहां के अब प्यास को तकरीपन ब्रॉण हो चुक्या बन मिस्वे अद्रक लेसन का पेस्ट चामिल करेंगे अब प्यास को प्रॉण को भीताइब चुक्या तकरीज़ों प्यास को प्राइ करोड़न को अब इसको में हमजजिक और यो चुश्बू आना शुरू होगी है जैसे लेसं कोड़ा सा प्राय होता है इसकी हुच्टू आना चुग हो जाती है अब आप इसमें हम चिकन कर देंगे जब लेसं डालें तो चिकन डालें जब फुड़ा सा इसकी गूनते हैं तो जो चिकन की स्मेल होती है वह फ़तम हो जाती है तो पर इसका अपना पानी फुष्क हो जाता है और प्राय हो जाती है और बड़े ही मज़े की हुष्क हो जाती है यहां पर देखें चिकन का पानी हुष्क हो जब चुक है और चिकन का पिलर भी चेंज हो गया अब मैं इसमें तोमाटा चामिल करूँगी तोमाटा का में इस्कित करोड़ें सब्सक्राइब बिर्यानी मसाला चला चाहिए जरा से मसाला में बचा लूँगी जो के मैं दम देते हैं उपर डालेंगी उसे बड़ी अच्छा प्लेवर आते हैं चला चला चली अचाहिए नचेब करेंगी अच्छा अच्छा चाहिए जराएब जोड़ी आते हैं करीब आफ टी स्पून में चली अच्छाएट करोंगी जब तक तक नरम होते हैं यहां पर देखें आज छोड़ दी अच्छी तरफ से बुन गया है तितन बुन गया है मेरा अब इसमें पानी शामिल करेंगे एम पानी शामिल करेंगे अग मेरा थे जाओल के मिलें तक यहां आओल यह ने अए पानी है अबिता घुल सक अखेंगे 회ण को सब्सक्राइब करें अद्यान मिलें क्रेंगे। अगर आप पानी ज्यादा डालते हैं तो चावल जूड़ जाते है यहां पर मैं पानी डालने के बाद एक लीमू का रस शामिल करूँगी इससे जो यह जूड़ते नियां खिले खिले बनते हैं अगर आपके लीमू नहीं है तो आप थोड़ा सा सिरकार डाल लें इसको डालते हैं तक पकाएंगे और पिर चावल शामिल करेंगे तो यह रेखें यहां पर बाइल आकिया है अब हम इसमें चावल एड़ करेंगे करेंगे एक दो बॉइल आने के बाद आप इसमें नमक चेक कर सकते हैं अगर आपको नमक कम लगे तो आप और एड़ कर लें एक दू मिनिट इसको बॉइल आ लें देंगे तो यह देखिए चावल यहां पर हमारे काफी हटक जो है पानी हुश्क हो चुक है थोड़ा सही पानी रहे गया तो आप मैं इसको दम पे रख दूंगे क्योंकि चावलों में अभी काफी सारा तरक है जो के दम पे पकेंगे आंच मैंने बिल्कुल स्लो कर दिया है अब इसके उपर मैं लीमू लगा दूंगी यह जो हरी मिर्चे मैंने साबुत काट के इन में कट लगा के रखी ती यह शामिल कर लोंगी क्योंकि मिर्चे मुझे खड़ी खड़ी पसंद है प्लाव में बच्चावा जो मसाला था वो इस पे आड़ करेंगे अब इसको दस मिनट के लिए मैं दम लगा दूंगी दस मिनट के बाद देखते हैं तो वीवर्स दस मिनट हो चुके हैं बहुत यह अच्छी खुश्पू आ रही है पलाव हमारा रेडी है बहुत अच्छा पलाव बन गया है तो अब मैं इसको सर्फ करके दिखाती हूं आपको तो चले सर्फ करते हैं तो वीवर्स यह मारा चिकन पलाव तो त्यार है तो अगर आपको पसंद आए तो लाइक किएज़ेगा कोमेट्स में जरूर बताइएगा और जिन बहनों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को प्रेस करना मत भूलेगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको बर्वत मिल सकें और मेरी वीडियो को फुल वाच कीजिएगा बहुत शुक्रिया अलाहाफेज